Good morning everyone Satluj view farm में आप सबका स्वागत है। I pray to God that there should be happiness and prosperity in everyone's life. तो आज के टॉपिक में हम बात करने जा रहे हैं ULTRA HIGH DENSITY में pruning को लेकर कि किस प्रकार हम प्लांट को कॉलम में तैयार कर सकते हैं और प्लांट जहाँ पर है वहीं पर उसे एक सिंगल लीडर में कंट्रोल करके उससे अच्छी आउटपुट ले सकते हैं। So let me tell you कि pruning का जो कॉन्सेप्ट है वो इस प्रकार से रहने वाला है कि प्लांट तो चाहे हम एक फीट पे लगाएँ या टेन फीट पे, अगर हमें कंट्रोल प्रैक्टिस, अगर हमारी जो कंट्रोल प्रैक्टिस है वो वीक है तो या हमें उस बारे में पता ना हो तो फिर बहुत मुश्किल हो जाता है। तो आइए शुरू करते हैं। मैं आपको बताता हूँ कि किस प्रकार से हम प्लांट को कॉलम में कंट्रोल कर सकते हैं या करेंगे। तो आप यहाँ पे देखेंगे ये है हमारा एक साल का प्लांट। सबसे पहले आपने यहाँ पे सीडलिंग लगाया, सीडलिंग पे इसमें ग्राफ्टिंग करी। ग्राफ्टिंग करने के बाद जब ये प्लांट ग्रो करेगा, जैसे कि ये इसकी ग्रोथ है, तो हमने इसको कंट्रोल कैसे करना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले जैसे आप देख सकते हैं इस प्रकार की जो पिन्स है, ये वाली वीक वीक पिन्स जितनी भी है वो हमने कट नहीं करनी है। उसमें अगर हम कट करेंगे तो वो फिर फैदर बन जाएगा। तो हमने इसको यहाँ पे कंट्रोल करना है एक कॉलम बना के। जैसे कि आप देख सकते हैं ये हमने यहीं पे कंट्रोल करना है। अब तो जैसे हमने यहाँ पे ये हमने समर में कट करे थे, समर में यहाँ पे कट लगाए, देखिए आप यहाँ पे ये, तो यहाँ से एक पतली सी पिन निकली है ये वाली। तो अब हमने इसको कैसे कंट्रोल करना है, अब हम क्या करेंगे, इसको यहाँ से ये कट करेंगे। वीक वीक ब्रांच किसे कहते हैं, मान लीजिए ये यहाँ से ब्रांच निकली है, हमने इसको यहाँ कट करा तो यहाँ से एक वीक निकली। अब हमने इसको इस पे डाल दिया और वीक पे बीमा बहुत जल्दी तैयार हो जाता है, वो आपको अच्छी तरह पता है। और जो मोटी ब्रांच होती है उस पे ग्रोथ बहुत जल्दी आती है, ये आपको कॉन्सेप्ट याद रखना है। और जैसे कि ये वाले हैं वीक फैदर, ये सारे हम छोड़ देंगे, इस साल हम इसको कट नहीं करेंगे, इसको कट नहीं मारना है, बिल्कुल भी नहीं मारना है। ये जो ये पतले पतले से हैं इनको हम खुला छोड़ देंगे इस साल। जैसे ये है इसको भी हम खुला छोड़ देंगे। तो अब बात करते हैं हम यहाँ पे, अगर इस वाली सिचुएशन में अगर कुछ इस टाइप की सिचुएशन हो जाए तो हम क्या करेंगे। तो यहाँ पे आप देखेंगे ये ये हमने समर में कट करा, ये यहाँ से वीक निकला। अब हम इसको यहाँ से डालेंगे वीक पे और ये यहाँ पे एक अच्छा बर्ड फॉर्मेशन तैयार हो जाएगा। ये वीक है, हम कट नहीं करेंगे। और ये वाला, ये आपको थोड़ा स्ट्रॉन्ग लग रहा होगा, इसमें क्या करेंगे, इसमें यहाँ पे निकल रहा है छोटा सा, देखेंगे यहाँ पे आप देखेंगे ये तैयार हुआ है, तो हम इसको यहाँ पे कट मारेंगे इस इस टाइप से, ताकि ये वाला जो बर्ड है ये ये अच्छे से इस साल तैयार हो जाए। और ये आप देखेंगे कट मारने के बाद यहाँ पे हमने यहाँ यहाँ पे कट करा है, यहाँ पे हमने कट करा है तो दो फैदर आए हैं। थोड़ा सूख भी गया, इसको ऐसे निकालेंगे वीक। फिर अगर ऊपर की बात करें तो इसके अपर पार्ट में इस टाइप से फैदर आए हैं, ये आप देख सकते हैं। ये थोड़ा स्ट्रॉन्ग शूट था, हमने यहाँ समर में कट किया, ये एक स्ट्रॉन्ग आया है, ये वाला स्ट्रॉन्ग शूट है, ये वीक है। तो जो वीक है इसको हम वीक पे रखेंगे। हमेशा वीक, जितना आप सिंगल लीडर में वीक वाले जो शूट है या पिन्स है उनको अगर रखेंगे तो वो आपको फ्यूचर में बहुत ही बेनिफिट देंगे। और जैसे कि ये हैं, ये भी एक वीक ब्रांच है, इसको इस साल खुला छोड़ देंगे क्योंकि इसमें स्पर फॉर्मेशन जो होगा वो बहुत ही जल्दी होगा और आसानी से हो जाएगा। तो जो इसका अब ऊपर का शूट है जो ऊपर को जा रहा है, इसमें हम देंगे हेड बैक, ताकि क्योंकि बर्ड फॉर्मेशन के साथ हमारे को ग्रोथ के साथ साथ हमारे बर्ड फॉर्मेशन के साथ साथ हमारे को ग्रोथ भी चाहिए, तो इसमें करेंगे हेड बैक। हेड बैक थोड़ा ऊंचा देंगे। अगर आपके पास स्ट्रॉन्ग शूट है तो थोड़ा ऊंचा हेड बैक करेंगे। अगर आपके पास वीक है, अगर आपका लीडर वीक है तो थोड़ा उसको नीचे उसमें हेड बैक करेंगे। तो इसमें करेंगे हम हेड बैक इस टाइप से, इस टाइप से करेंगे। इस प्रकार से हम इसको कॉलम में कंट्रोल करेंगे। तो अब हम बात करते हैं सेकंड प्लांट की। ये तो हमने बात करी एक साल के प्लांट की। अगर आपका प्लांट दो साल का हो तो दो साल का प्लांट आपका इस प्रकार से तैयार होता हुआ आपको नज़र आएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं, ये बर्ड ये बर्ड के लिए बिल्कुल बर्ड फॉर्मेशन इसमें आसानी से हो जाएगा। ये वाला देखेंगे आप, ये वाली ब्रांच ये वाली ब्रांच यहाँ से गई, हमने इसमें यहाँ पे समर में हेडबैक किया तो ये पिन्स आई। पिन्स को क्या करेंगे, अब यहाँ से कट करेंगे और इस पिन्स पे रखेंगे ताकि यहाँ पे पीछे, यहाँ पे इसमें बर्ड फॉर्मेशन आसानी से हो जाए। जैसे कि ये है, यहाँ पे इसको हमने यहाँ पे समर में कट किया था, आपको शायद थोड़ा नज़र आ रहा होगा। ये ये हमने समर में कट किया यहाँ पे, तो यहाँ से एक वीक आई, ये वीक हमने साल खुली छोड़ देनी है। इससे क्या होगा, वीक को हम अगर वीक को रखेंगे तो यहाँ पे इसमें पीछे को बड फॉर्मेशन होगा। तो अब बात करेंगे ये, यहाँ पे हमने समर में काटा था, ये ठूंठ जो है इसको हमने काट लिया, और जो ये हमने समर में काटने के बाद जो ये वीक आया है इसको हम सिंगल यहाँ से काट के वीक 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 ब्रांच हम रख लेंगे। वैसे ही हम ऊपर को चलेंगे, ऊपर ऊपर भी आप देख सकते हैं ये यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग फैदर आया है जिसमें आगे ब्रांचेस है, पीछे ये ब्लैंक है। तो इसको हम यहाँ से करेंगे स्टब, इसमें स्टब इस प्रकार से स्टब करेंगे ताकि इसमें जो है यहाँ पे बैक में बर्ड फॉर्मेशन हो जाए, ठीक है। और जितनी भी ये पिन्स है आप देख सकते हैं कितनी पिन्स है इसमें, बहुत सारी पिन्स आई, इसको हम खुला छोड़ देंगे। हमेशा वीक ब्रांच रखने की कोशिश करना है। और ऊपर आएंगे, ऊपर आप देखेंगे यहाँ पे, इसमें यहाँ पे समर में कट लगा था, ये एक बहुत ही मोटी ब्रांच आ गई, एक वीक आ गई, तो इसको हम रखेंगे वीक ब्रांच पे ऐसे, इसको हम वीक पे रखेंगे। अब ऊपर आ गए हम, यहाँ पे दो स्ट्रॉन्ग शूट आपको नज़र आ रहे होंगे, ये वाले। लीडर हमेशा रखना है सिंगल, इसको उड़ा देंगे और इसमें करेंगे हेड बैक इस इस टाइप से। और ये जो ये वाली एक ब्रांच है ये भी थोड़ी स्ट्रॉन्ग बन जाएगी, इसको हम करेंगे स्टब इस प्रकार से। आप इसको कॉलम में तैयार करेंगे। इस टाइप से आपका प्लांट कॉलम में तैयार हो जाएगा। ये आप देख सकते हैं इसमें बर्ड फॉर्मेशन भी बहुत अच्छा हुआ है। इसमें जितना भी, जितने भी वीक बर्ड होंगे वो आपको छोड़ने हैं, मोटे में आपको स्टब करना है। और स्टब अगर आपने स्टब करी, जैसे हम देख रहे हैं अभी यहाँ हमने स्टब अभी किया था, ये आपका समर में किया था, तो यहाँ से वीक आई, तब हमने इसको यहाँ से नहीं उड़ाना है, इसको यहाँ से उड़ाएंगे, इसको वीक पर डालेंगे ताकि इसमें बैक में फ्लो होके इसमें भी बर्ड फॉर्मेशन हो जाए। तो इस टाइप से हम कॉलम में इसको कंट्रोल कर सकते हैं। तो Space doesn't matter, space matter नहीं करता है। अगर प्लांट से प्लांट का आप, अगर प्लांट से प्लांट की दूरी एक फुट भी है, अगर आपको pruning आपको पता है तो आप कर सकते हैं उसको कंट्रोल। तो इस टाइप से आप कर सकते हैं सिंगल कॉलम में। तो मैं आपको एक और प्लांट दिखाता हूँ। तो ये हमारा दो साल का प्लांट है, तो आप इसमें देख सकते हैं इसमें ये बड फॉर्मेशन हुआ है, इसमें ये फ्लावरिंग बड है सारा। और जैसे कि हमने यहाँ पे इसमें कट किया था समर में, समर में हमने इसमें यहाँ पे कट किया था। कट करने के बाद इसमें पीछे को बड फॉर्मेशन हुआ है, तो अभी हम इसको यहाँ से कट करेंगे दोबारा से। और ये जो पिन्स होती है, छोटी छोटी जितनी भी पिन्स होती है, इसमें ये बड फॉर्मेशन जल्दी हो जाता है। जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें भी यहाँ पे बड फॉर्मेशन हुआ है। और पिछली साल हमने यहाँ पे स्टेप करा था इस, अब यहाँ पे इसके बैक में ये पिन आई, ये वाली पिन आई, ये फ्लावरिंग बड इसमें बहुत जल्दी आता है, तो अब इसको हम यहाँ से उड़ा देंगे। और यहाँ पे आप देखेंगे तो अब आप यहाँ देखेंगे हमने इसमें यहाँ पे समर में कट किया है। समर में कट करने के बाद इसमें एक पिन ये आई और एक पिन इसमें ये आई। तो अब हम क्या करेंगे, हम हम इनमें से एक पिन का सिलेक्शन करेंगे। इसको हम, ये एक तरह से वीक है, वीक पिन है, वीक पिन पे इसको रखेंगे तो इसमें बड फॉर्मेशन बहुत जल्दी होगा और अगली साल के लिए इसमें फ्लावरिंग, इसमें फ्लावरिंग आ जाएगी, फ्लावर बड इसमें तैयार हो जाएगा। अभी देख सकते हैं छोटी छोटी पिन है, इसको हम खुला छोड़ेंगे, इसको हम कट नहीं करेंगे इस बार, इसमें हमने कट बिल्कुल भी नहीं करना है। और आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने समर में कट किया, ये एक स्ट्रॉन्ग शूट आया और एक ये पिन आई। तो अब हम इसको क्या करेंगे, पिन पे कटें, काट कट मारेंगे इसमें पिन पे, ताकि इसमें फ्लावरिंग बड हमारे पास नेक्स्ट ईयर के लिए रेडी हो जाए। आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने स्टब करा है, स्टब करने के बाद ये वीक आया तो हम इसको वीक पे डालेंगे, ऐसे इसको हम रखेंगे वीक पे। वीक पे करने से इसमें क्या होगा, फ्लावर बड जल्दी आएगा। और ऊपर अगर अपर एरिया की बात करें हम इसके, तो आप ये देख सकते हैं यहाँ पे ये बहुत ही, ये इस टाइप के स्ट्रॉन्ग शूट है, इनको स्टब करेंगे, जितने भी स्ट्रॉन्ग शूट है सबको स्टब करेंगे ऐसे। ये वाला है, इसको यहाँ से काटेंगे और ये वीक, वीक इनकी रहने देंगे। ये वाला है, इस टाइप से इसको हम स्टब करेंगे।
ये वाला है फेदर, इसको भी हम करेंगे स्टब, इसमें भी करेंगे स्टब, ये भी स्टब में जाएगा सारा। और जो इसका जो इसका लीडर है, तो आपका जो प्लांट है, जैसे कि आप यहाँ पे देखेंगे ये एक स्ट्रॉन्ग शूट है, यहाँ पे हमने कट करा था समर में, समर में हमने यहाँ पे कट करा था, तो ये पिन्स वगैरह आ गई, तो हम इसको पिन्स पे कट करेंगे। बोलने का मतलब ये है कि हम इसमें पिन्स को रहने देंगे, वीक से वीक पिन हम रखेंगे, स्ट्रॉन्ग से स्ट्रॉन्ग शूट को स्टब करेंगे। या उसमें अगर आपने समर में आपने उसमें स्टब करा है और उसमें पिन आई है तो उसको पिन पे रिवर्स करेंगे और आपका इस प्रकार से ये एक कंट्रोल्ड प्लांट रेडी हो जाएगा। और अब इसके बाद अब देखिए, अब मैं आपको बताऊं कि ये जैसे एक स्ट्रॉन्ग लीडर है, एक स्ट्रॉन्ग लीडर जा रहा है, तब अब हम क्या करेंगे, इसमें यहाँ हेड बैक नहीं करेंगे इतना नज़दीक, हम इसमें हेड बैक करेंगे ऊंचा, यहाँ पे इस टाइप से। ये इसका एक फ्रूटिंग फ्रूटिंग एरिया इसका रेडी हो गया है इसके लोअर पार्ट में। अब जो इसका अपर पार्ट है, जो ये अभी ब्लैंक है, ये इस साल इसमें फेदरिंग होगी और नेक्स्ट के लिए आप इसमें भी फ्रूटिंग एरिया इसका तैयार करेंगे। तो इस प्रकार से आप प्लम की ULTRA HIGH DENSITY की pruning कर सकते हैं और प्लांट को कॉलम में तैयार कर सकते हैं। तो आज मैं अपना जो मैंने जो मैंने सीखा है तो वो ये सब एक्सपीरियंस आपसे शेयर करना चाहता था। तो हमारे चैनल पे बने रहें। Thanks for watching. Please like and subscribe my YouTube channel. Thanks.